नमस्कार and welcome back to Indian Mother Kitchen Recipes. आपका मेरे चैनल पर फिर से बहुत बहुत स्वागत है एंड मैं द्रौपदी जी नांगल आप सभी के सामने एक नई पकोड़े वाली रेसिपी लेकर आई हूँ। सो फ्रेंड्स, I hope कि आप सभी को पसंद आएगी। अगर आपको मेरी ये पकोड़े वाली वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और साथ के साथ शेयर भी कर देना अपने फ्रेंड्स में। शायद आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लग जाए, क्योंकि मैं रेसिपीज़ में इतनी मेहनत करती हूँ तो उसका थोड़ा सा बेनिफिट तो मिलना ही चाहिए। सो फ्रेंड्स, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और Like Share Comment Subscribe भी कीजिएगा। सो, अब यहाँ पे हम ले लेते हैं बेसन। बेसन मैंने ले लिया है एक कटोरी और दो इसमें मैंने प्याज काट ली हैं मीडियम साइज़ के, मिर्च हल मिर्च और धनिया पाउडर मैंने इसमें डाल लिया है। और इस बेसन के नीचे मैंने एक चीज़ और ये है लहसुन का पेस्ट, जिसे मैं उंगली से दिखा रही हूँ, उसका पेस्ट बनाकर मैंने डाल दिया है। और चम्मच से मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने नीचे क्या डाला है, किस चीज़ के मैं पकोड़े बनाने वाली हूँ। आप सभी के सामने मैं बनाने वाली हूँ पनीर के पकोड़े, जो कि मैंने घर पे ही पनीर को तैयार किया है। और पनीर की जो बनाने की जो HomeMadePaneer है वो मैं पहले ही वीडियो शेयर कर चुकी हूँ। और पनीर के साथ अच्छे से प्याज और लहसुन के पेस्ट को और सभी मसालों को अच्छे से मैश कर लेना है हाथ की हेल्प से। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी डाल लेना है और चम्मच की या हाथ की मदद से अच्छे से इस पेस्ट को तैयार कर लेना है, ताकि जो हमारा हमारा पनीर है वो अच्छे से मिक्स हो जाए बेसन के साथ। और मैंने इसको हाथ से अच्छे से मैश कर लिया है, मिक्स कर लिया है। और ये देखिए हमारा पेस्ट जो है पकौड़ों का तैयार हो गया है। और उधर मैंने गैस पर तेल भी चढ़ा दिया है और मैं सुबह के नाश्ते में आज पकोड़े बनाने जा रही हूँ। तो मैंने एक चम्मच में थोड़ा सा पेस्ट ले लिया है, ये चेक करने के लिए कि तेल कितना गर्म हुआ है। तेल काफ़ी ज़्यादा गर्म हो गया था, तो उधर के जो तीन पकोड़े हैं देख लीजिए वो बिल्कुल जल गए थे। मैं झूठ नहीं बोलूँगी क्योंकि स्टील का फ्राई पैन है तो ये जल्दी गर्म हो जाता है, तो पता नहीं चला, एकदम से डालते ही वो जल गए थे। तो गैस को हमेशा हमें पनीर के पकोड़े बनाने के लिए मीडियम फ्लेम पे रखना है और सभी मसालों को अपने टेस्ट के अनुसार ही हमें डालना है, जैसा हमें टेस्ट चाहिए उसके हिसाब से। तो यहाँ पे मैं बच्चों के अकॉर्डिंग बना रही हूँ, तो मसाले वगैरह जो है वो मैंने ठीक ठाक बच्चों के तरीके के ही रखे हैं, तो मैंने ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनाए हैं। और ये देखिए मैंने चम्मच की हेल्प से कुछ पकोड़े तेल में उतार दिए थे जो एक तरफ से सिक चुके हैं और मीडियम फ्लेम पे बनाना बनाने हैं। और ये धीरे धीरे सिकेंगे। अगर हम इन्हें तेज़ आंच पर सेकेंगे तो इनका जो ऊपर का आ, जो कवर है वो जल जाएगा और अंदर से सिक नहीं पाएगा। तो हम जैसे कि सी यानी कि मीडियम फ्लेम पे या बिल्कुल मंदी आंच पे सेकेंगे तो ये अच्छे से सिक जाएंगे और अंदर से कच्चे भी नहीं रहेंगे। तेज़ पे सेकेंगे तो जल जाएंगे और, और कच्चे भी रह जाएंगे। तो ये देखिए मैंने धीमी आंच पे बिल्कुल सेके हैं। आधी तरफ के मैंने उतार के प्लेट में रख लिए हैं और जो मैंने बाद में उतारे थे चम्मच से वो मैंने एक तरफ कर दिए हैं और आंच को बिल्कुल कम पे रखा हुआ है। और अब मैं हाथ की मदद से उतार रही हूँ क्योंकि चम्मच से क्या है कि टपक जाता है और हाथ से है वो टपकता नहीं है और वो आराम से उतारा जाता है। हम किसी भी शेप में हम उसे तेल में उतार देते हैं। और यहाँ पे मैंने तीन उतार दिए हैं और ये चौथा जहाँ पे भी मुझे जगह मिलेगी मैं वहाँ पे तेल में ऐसे ही हाथ से पिट्ठी सी बना के उतारती रहूँगी। और ये क्या है कि पनीर जो है वो पानी ऑब्ज़र्व कर लेता है और बेसन भी है वो पानी ज़्यादा सोख लेता है, तो इसलिए जो ये हमारा जो पेस्ट, पेस्ट था पकौड़ों का वो थोड़ा सा, अ, ठीक हो गया, यानी कि पतला नहीं हुआ है। और ज़्यादातर पकौड़ों का जो पेस्ट है नमक डालने से पतला हो जाता है, लेकिन इसका नहीं हुआ, इसका वैसे ही बना रहा जैसे हमने तैयार किया था। और दूसरी तरफ जो पकोड़े पहले डाले हुए थे वो सिक चुके हैं फ्रेंड्स, उन्हें मैं चम सॉरी चिमटे की मदद से निकाल लूँगी क्योंकि फ्राई पैन मैंने छोटा ही लिया है, बड़ा नहीं लिया है कि ताकि जिसमें मैं तरोना या करछी का इस्तेमाल करूँ, और तो इसलिए मैं चिमटे की मदद से एक एक उतार लूँगी क्योंकि यहाँ पे जलने वाले तो हैं नहीं पकोड़े, जो जलने थे वो पहले ही जल गए। तो अब मैं इनको उस तरफ कर दूँगी और यहाँ पे मैं और पकोड़े उतार लूँगी। सो ऐसे ही करते हुए मैंने सभी पकोड़े उतार लेने हैं। और यहाँ पे देखिए कुछ पकोड़े मैंने उतार के प्लेट में जो रखे हैं मैं आपको दिखाती हूँ, क्योंकि जो ये जले हुए हैं ये अंदर से कच्चे रह गए थे, हमने खोल के देखे तो फिर मैंने सोचा गैस को हम मंदा कर लेते हैं तो ये जलेंगे नहीं और अच्छे से सिक भी जाएंगे। और देखिए अच्छे से सिक भी चुके हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। और एकदम से क्रिस्पी भी बने हैं क्योंकि हम कम धीमी यानी कि धीमी आंच पे हम पकोड़े सेकेंगे तो क्रिस्पी भी बनेंगे और अच्छे से अंदर से सिक भी जाएंगे। और सभी पकोड़े जो हैं वो मेरे बन चुके हैं। ये देखिए अभी गर्म है, मैं तोड़ के दिखाने वाली थी, थोड़ा वेट करके मैं आपको ज़रूर तोड़ के दिखाऊंगी कि सभी पकोड़े जो हैं वो अंदर से बिल्कुल सिक चुके हैं और एकदम से, और इन्होंने ज़्यादा ऑयल भी नहीं लिया क्योंकि पनीर के पकोड़े होते हैं वो ज़्यादा ऑयल ले लेते हैं, लेकिन इन्होंने नहीं लिया। ये देखिए अंदर से बिल्कुल ड्राई हैं और बिल्कुल अच्छे से सिक चुके हैं। और अब हम इन्हें अच्छे से चटनी और सॉस के साथ सर्व कर लेंगे।
आप इन्हें चटनी के साथ भी, सॉस के साथ भी खा सकते हैं। बच्चे तो क्या है, वो सॉस के साथ खाते हैं, उन्हें सॉस ज़्यादा पसंद होता है, और बड़े हैं उन्हें वो चटनी के साथ भी ले लेंगे या फिर चाय के साथ भी। तो यहाँ पे हम चाय का भी, चाय के साथ भी हम इन्हें सर्व कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये हैंडमेड घर पर बनाए हुए पनीर के पकोड़े की रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you so much. फिर मिलेंगे एक अच्छी सी वीडियो के साथ। Bye bye and take care.